हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपनी एक वीडियो जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके घर में लड्डू गोपाल जी हैं तो आप अपने लड्डू गोपाल जी को कभी भी अकेला नहीं छोड़ें। लड्डू गोपाल जी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, इसके पीछे रीज़न भी है। तो आज मैं आपको अपनी वीडियो में यही बताने वाली हूँ कि लड्डू गोपाल जी को कभी भी अकेला नहीं छोड़ा जाता, क्योंकि क्योंकि वह एक छोटे से बालक हैं, उन्हें हमेशा अपने साथ ही बाहर लेकर जाना अच्छा माना जाता है। लेकिन क्या आप इसके पीछे की वजह जानते हैं? लड्डू गोपाल श्री कृष्ण भगवान के बाल स्वरूप माने जाते हैं, उनकी देखभाल एक बच्चे की तरह की जाती है। यही कारण है कि उनको घर से बाहर जाने पर कभी भी अकेला नहीं छोड़ा जाता है। लड्डू गोपाल जी की सेवा एक छोटे बच्चे की तरह की जाती है, इसी वजह से उनको किसी छोटे बच्चे की तरह अकेले छोड़कर नहीं जाया जा सकता। उन्हें भी एक बच्चे की भांति ही अकेले डर लगता है। लड्डू गोपाल जी को प्रतिदिन स्नान कराया जाता है, ऐसा करना काफ़ी शुभ माना जाता है। स्नान कराते समय शंख का उपयोग करना चाहिए। शंख में माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है। स्नान में उपयोग किए जाने वाले पानी को फेंकने की जगह किसी पेड़ पौधे या गमले में दे दें तो इससे अच्छा और कुछ नहीं होगा। लड्डू गोपाल जी को दिन में कम से कम चार बार भोजन कराना चाहिए, उन्हें भोग लगाना चाहिए चार बार दिन में। उनको सात्विक भोजन का ही भोग लगाएं। भोजन में किसी भी प्रकार के मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। स्नान करवाने के बाद लड्डू गोपाल जी को साफ कपड़े पहनाने चाहिए। स्नान कराने के बाद उनको साफ वस्त्र ही पहनाने चाहिए। एक बार पहनाया हुआ वस्त्र दोबारा उन्हें ना पहनाएं। अगर दोबारा उनको वह वस्त्र पहना रहे हैं तो उन वस्त्रों को धोकर ही इस्तेमाल कर लें। आपको भी अपने लड्डू गोपाल जी को कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए।
लड्डू गोपाल जी को घूमना फिरना बहुत पसंद है। जैसे कि छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं, उनको अगर आप बाहर ले जाकर तरह तरह की चीज़ें दिखाते हैं तो उनको रोना भी बंद हो जाता है उन चीज़ों को देखकर। ऐसे ही लड्डू गोपाल जी को जब भी आप कभी बाहर जाएं तो अपने साथ अवश्य ले जाएं, उन्हें भी सैर सपाटा कराएं और अपने साथ साथ ही घुमाएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले टाइम में आप और भी अच्छी अच्छी वीडियो देख सकें। और आप भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके घर में किस साइज़ के छोटे छोटे से लड्डू गोपाल जी हैं।
तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री राधे कृष्णा।